सबस्ते रेदी मैं ग्राम पंचायत कुमरपुर से सर्पंत पधितु खड़ी में जिसका निसान चस्मा में जो की पहली नमबर में है और मैं एक सिच्छित महिला हूं गाहों की बेटी हूं और एक वारा उसर्द है पन्ना जिला फ्लॉक अजेगर ग्राम पंचायत कुमरपु है वो पहली बार चुनाव लड़ने जा रही है महिला प्रत्यासी पड़ी लिकी है तो इल्म का खुद का कॉंफिडेंस है कि हमारे साथ कोई नहीं जा रहा फिर भी मैं खुद अकेले जाकर गाउं गाउं में जाती हूं लोगों से प्रचार प्रचार करती हूं लेकिन कि चुनाव लड़ रही हूं कि आद तक कोई भी गाउं की बेटी कोई भी चुनाव नहीं लड़ सकी है वहां के लोगों ने उसे दवा दिया लड़ना भी चाहा है उसने लेकिन उसे दवा दिया गया है मैं पहली बार चुनाव लड़ना चाहती थी और मैं लड़ी हूं वो भी चुनाव में खड़ी हुए और गलती से वो जीत भी गई है लेकर उनके हमेशा देवर, जेट, ससोर इन्होंने सरपंच पद चलाया है कुरसी में पंचाय ध्वन में वही बैठे हैं कभी वो महिला नहीं बैठने गई और गूंगट डालके कहीं जाती भी है तो लोग लोग गलत बोलते हैं कुरसी में तो बैठने ही नहीं देते उसे वो नाम की सरपंच रह जाती हैं वाखि उनके पती देवर, जेट ही चलाते हैं अगर मैं चुनाव ये जीतती है तो मैं सीधी कुरसी में बैठूंगी और सरपंच पद मैं खुद ही समालूंगी अपने पहलीवार है किया आपको किसी ने कहा है कि आप चुनाव लड़ो यह फिर perpet 20 कि टैस जेशी के वहाइड तो क़ क्या करना चाहती है चुनाव में अगर जेत गई अगर जीट गई तो अधार lebih कार निवीट वहाँ तो गाउं जब आप जाती हैं भ्रमड करती हैं लोगों से बात चीत करती हैं तो लोगों का आपके प्रतीक किस प्रकार का विवार रहता है विवार तो अच्छा ही रहता है यह कहते हैं गाउं की वेटी हो हाथ हमें ही जिताएंगे बोर्ड देंगे अपनी वेटी पराई वेटी सब बराबर ही होते हैं अब आगी उनकी अच्छा तो आपको क्या लगता है चुनाव जीतेंगी या क्या है आपको अभी तो पूरा ही लगता कि उमीद कैसी है लेकिन कई भी रोधी भी खड़े हुए हैं जो कि यहां वहां से गलत राजनीती फैलाते हैं लोग पूछते भी हैं लेकिन अब कुछ बताते हैं कि वो जूट बोलते हैं ऐसा नहीं है कहते हैं समर्थन दे दिया उनके बात में विश्वास मत करो लेकर नवाने संजाते हैं बताते हैं जो पूछ लेते हैं जिनकी हमत नहीं हो पाती तब उन्हें कॉन बता पाए और जो बुजुर्ग लोग हैं वो हमेशा से परधान बने हुए हैं अपने अमेहलाओं को भी उनने खड़ आपकी खबर आपकी भासा